एक सामान्य मनुष्य कितनी तेजी से भाग सकता है? हो सकता है कि 25 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भाग सके या उससे भी कम। आपको बता दूं, यूसेन बोल्ट के नाम सबसे तेज भागने का खिताब हासिल है, जिसकी मैक्सिमम स्पीड 45 किलोमीटर प्रति घंटे की है। पर जंगलों में किसी भी जीवों की रफ्तार सबसे ज़्यादा मायने रखती है। यदि शिकार अपने शिकारी से तेज ना भागे तो वो दूसरों का भोजन बन सकता है, और अगर शिकारी अपने शिकार से तेज ना भागे तो उसे भूखा ही मरना पड़ सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम दुनिया में 5 सबसे तेज भागने वाले जीवों की बात करेंगे, जिसकी रफ्तार का मुकाबला कर पाना बड़ा चैलेंजिंग होगा और हम मनुष्यों के लिए ये तो नामुमकिन है अगर हम अपनी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ना करें। इसी के साथ नंबर 5 पर है sailfish. समुद्र में भी जीवन उतना ही कठिन है जितना कि घने जंगलों में है, जहां आपको कई शिकारी जीवों से सामना करना पड़ सकता है। उनमें से शार्क के बारे में आपने तो सुना ही होगा, पर गहरे समुद्र में एक ऐसी भी मछली है जिसका पीछा शार्क भी नहीं करना चाहता और जिसके नाम सबसे तेज तैरने वाली मछलियों के लिस्ट में भी शामिल है। जी हाँ, हम sailfish की ही बात कर रहे हैं, जिसकी मैक्सिमम स्पीड 112 किलोमीटर प्रति घंटे की है, जो ग्रेट जंपर के लिए भी जानी जाती है। और इस जीव की बनावट भी इतनी बेहतरीन होती है जो इसे बनाती है दुनिया की सबसे तेज तैरने वाली मछली। नंबर 4, Cheetah. शायद ये बात आप जानते होंगे कि जमीन का सबसे तेज भागने वाला जीव या शिकारी जीव कहना उचित होगा, Cheetah ही है, जो 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अपने शिकार का पीछा कर उसे धर दबोचता है। Cheetah अपने शिकार को 40 से 60 सेकंड के अंदर ही पकड़ सकता है और इसकी बड़ी पूंछ इसके दिशा बदलने में इसकी पूरी मदद करती है, जो अपने मैक्सिमम स्पीड के दौरान भी अपनी दिशा को बदल सकता है। Number 3, spur wing goose. Spur wing goose हंसों के परिवार का ही एक सदस्य है, जो साउथ अफ्रीका में पाए जाते हैं, जो लंबाई में 40 इंच और वजन में करीब 8 किलो तक पाए जाते हैं, पर ये जाने जाते हैं सबसे तेज उड़ने के लिए। इन पक्षियों को माइग्रेंट बर्ड के नाम से भी जाना जाता है, जो अपने उचित जलवायु पाने के लिए सैकड़ों किलोमीटर का दूरी तय करते रहते हैं और ये आकाश में 140 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से उड़ सकते हैं। Number 2, golden eagle.
क्या आप जानते हैं एक एवरेज हेलीकॉप्टर का स्पीड 260 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है, जिसे golden eagle आसानी से पीछा कर सकता है और जिसे जाना जाता है दुनिया के दूसरे सबसे तेज उड़ने वाले पक्षी के लिए, जिसकी अधिकतम गति 320 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। golden eagle को सबसे ऊंचे उड़ने वाले पक्षी के लिए भी जाना जाता है, जिसकी नज़र इतनी तेज होती है जो अपने शिकार को 10,000 फीट ऊपर से भी देख सकता है और अपने तेज गति से कुछ सेकंड में ही उसका शिकार कर सकता है। इस लिस्ट के नंबर 1 पर है Peregrine falcon. इस दुनिया के सबसे फास्टेस्ट जीव Peregrine falcon ही होते हैं, जिसकी मैक्सिमम स्पीड 390 किलोमीटर प्रति घंटे की हो सकती है। इस पक्षी की लंबाई 58 सेंटीमीटर तक होती है, जबकि इनके पंखों का आकार ही 120 सेंटीमीटर तक हो सकता है और साथ ही ये मात्र 1 किलो तक होती है। और इसके लाइटवेट होने के कारण ये आसानी से आकाश में उड़ पाते हैं और दूसरे पक्षियों या छोटे-छोटे कीड़े मकोड़ों को अपना शिकार बनाते हैं। क्या आपको इनमें से किसी जीवों की स्पीड ने चौंकाया है, या आपको ऐसे जीवों के बारे में पता हो जो इन जीवों की गति को मात दे सके? तो हमें बताना ना भूलें।